हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि आप अपने mobile फ़ोन के माध्यम से अपना aadhar card को कैसे download कर सकते हैं, इसे कैसे प्रिंट कर सकते हैं और कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना वीडियो को देर किए हुए शीघ्रता से स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने mobile स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको टाइप कर लेना है UID, ठीक है। क्या टाइप करिएगा तो UID आपको टाइप करना है और इसे सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पे aadhar card का ऑफिशियल साइट पहले नंबर पे आपको देखने को मिल जाएगा, U I D A I dot G O V dot in, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे भाषा पूछा जाएगा, तो जो भी भाषा आपको पसंद होगा उस भाषा के साथ में आगे बढ़ जाना है। मैं यहाँ पे इंग्लिश को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद आपके स्क्रीन के ऊपर aadhar card का ऑफिशियल पेज आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक प्रचार दिया गया है, इस प्रचार को, इस ऐड को क्रॉस वाले निशान से हटा लें। उसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाएं। नीचे आने के साथ में ही दोस्तों कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देते हैं, जिनमें से एक ऑप्शन गेट आधार का आपको मिल जाता है। आपको गेट आधार के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद एक नए पेज के ऊपर आप आ जाइएगा। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और साथ में दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा download आधार। आपको download आधार के ऊपर क्लिक कर देना है और फिर दोस्तों एक नए पेज के ऊपर आ जाएंगे आप। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आने के साथ में ही कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जा रहे हैं। इनमें से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों download आधार का, तो आपको download आधार के ऊपर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपना aadhar card को तीन तरीका से download कर सकते हैं। आप अपने आधार नंबर की सहायता से download कर पाइएगा, enrollment id की सहायता से आप download कर सकते हैं और वर्चुअल आईडी की सहायता से आप download कर पाइएगा। तो दोस्तों जो भी आपके पास में होगा, यदि आपके पास में आधार नंबर है तो आप आधार नंबर से download कर सकते हैं, enrollment id है तो आप इससे download कर लीजिएगा, या फिर दोस्तों वर्चुअल आईडी है तो आप वर्चुअल आईडी की सहायता से भी download कर सकते हैं। तो हमारे पास दोस्तों enrollment id है, इनरोलमेंट स्लिप के अंदर मेंशन, तो सबसे पहले मेरा काम है यहाँ पे enrollment id वाला बॉक्स के अंदर टिक करना, तो मैं इसके ऊपर टिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे enrollment id नंबर डालना होगा और फिर दोस्तों इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है और फिर सेंड ओटीपी का बटन है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको enrollment id नंबर दिखा देता हूँ।
ये आपका दोस्तों इनरोलमेंट स्लिप है। जब आप अपना aadhar card को अपडेट करवाते हैं या नया aadhar card बनवाते हैं तो कुछ इस प्रकार से आपको enrollment स्लिप मिलता है। अब इसी के अंदर आपका enrolment ID नंबर मेंशन होता है। दोस्तों यहाँ पे आपको 14 डिजिट का देख पा रहे होंगे, मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। यहाँ पे आपको 14 डिजिट का अपडेट रिक्वेस्ट नंबर मिल जाता है और फिर दोस्तों यहाँ पे आपको 14 डिजिट का डेट और टाइम मिल जाता है। दोनों को अगर जोड़े दोस्तों तो ये आपका 28 डिजिट का नंबर होता है। आपको ये 28 डिजिट नंबर इंटर करना है, ध्यान रखिएगा 28 डिजिट नंबर आपको इंटर करना है। और दोस्तों बस आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि ये जो अपडेट रिक्वेस्ट नंबर है इसको आपको सीधा डालना है, जबकि जो डेट दिया गया है ना इसे उल्टा डालना है, ठीक है। जैसे पंद्रह जीरो नौ दो हज़ार बाईस है तो 2022 को आप पहले डालेंगे, उसके बाद जीरो नौ को डालेंगे और उसके बाद आप पंद्रह को डालेंगे। और फिर दोस्तों जो समय दिया गया है ग्यारह इकतालीस पैंतीस, ठीक है, इसको आपको सीधा सीधा डालना है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपको अपडेट रिक्वेस्ट नंबर, ठीक है, अपडेट रिक्वेस्ट नंबर ये आपको सीधा डालना है। उसके बाद ये डेट जो है ये आपको उल्टा डालना है और फिर ये जो समय दिया गया है दोस्तों ये सीधा सीधा डाल लेना है। अब चलिए मैं इसको डाल करके आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पे enrollment नंबर को डाल दिया है जो कि 28 डिजिट का है। यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे डेट को मैंने उल्टा डाला है और यहाँ पे enrollment id सीधा सीधा और समय को भी मैंने सीधा डाला हुआ है। अब देखिए कैप्चा को भी मैंने फिल कर लिया है। आगे सेंड ओटीपी का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करते हैं आपके आधार रजिस्टर mobile नंबर में एक ओटीपी आ जाएगा। दोस्तों फाइनली हमारा ओटीपी आ चुका है। मैंने यहाँ पे ओटीपी इंटर कर दिया है। यहाँ पे देखिए पूछा जा रहा है do you want to a mask Aadhaar, क्या आपको मास्क आधार चाहिए? मास्क आधार में दोस्तों आपका aadhar card जब download होगा तो उसमें आधार नंबर आपका नहीं दिखेगा, उसके एवज में आपका वर्चुअल आईडी केवल दिखेगा। तो दोस्तों अगर आपको चाहिए तो आप इस वाले बॉक्स में टिक कर सकते हैं। अपना मास्क वाला आधार आप वहां पे दे सकते हैं जहां पे आपकी प्राइवेसी का खतरा हो, आपका सुरक्षा का खतरा हो। और दोस्तों आप कहीं पे भी देना चाहते हैं तो आप इसको या चाहें तो टिक कर लें, अन्यथा आप छोड़ दें। अब दोस्तों सिंपली वेरीफाई एंड download के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपका आधार download हो जाता है। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक किया है, हमारा आधार download हो रहा है।
फाइनली दोस्तों हमारा आधार download हो चुका है। कॉन्ग्रेचुलेसन लिख करके आ रहा है और कह रहा है your Aadhaar card has been successfully downloaded. आपका aadhar card सफलतापूर्वक download कर लिया गया है। अब दोस्तों आपको सिंपली अपने mobile में माई फाइल्स को खोलना है। माई फाइल्स खोलने के लिए दोस्तों आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद सिंपली आपको जो है वो अपने फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है वो डॉक्यूमेंट्स वाला जो सेक्शन है, देखिए हमारा आधार download होके आ चुका है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ। और फिर दोस्तों यहाँ पे ओपन होने के लिए ये पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे पासवर्ड इंटर करना है और फिर ओके का बटन क्लिक करना है। पासवर्ड देखिए दोस्तों, पासवर्ड आपका क्या होता है ध्यान रखिएगा। पासवर्ड जो है वो आपके नाम का चार कैपिटल लेटर, जैसे कि आपका नाम राजेश है तो पासवर्ड के रूप में capital R, capital A, capital J, capital E, ठीक है, यानी कि आपके नाम का पहला चार कैपिटल लेटर और आपका जन्म वर्ष, जिस वर्ष आपका जन्म हुआ है। मान लीजिए राजेश का जन्म 2023 में हुआ है तो आर ए जे ई और 2023 इसका पासवर्ड बन जाएगा। तो उसी प्रकार से जिस भी वर्ष आपका जन्म हुआ है वो वर्ष डालिएगा और अपना नाम का पहला चार कैपिटल लेटर आपको डाल लेना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड इंटर कर लेता हूँ। तो दोस्तों फाइनली मैंने पासवर्ड इंटर कर दिया है और अब ओके का बटन है, ओके वाला बटन के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूं। जैसे ही ओके वाला बटन के ऊपर क्लिक करते हैं दोस्तों हमारा आधार दिख जाता है। देख पा रहे होंगे आप, हमारा आधार जो है वो download हो चुका है। अब आप चाहें तो इसे प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर दोस्तों आप इसे mobile में सेव करके रख सकते हैं और जहां पे आपको ज़रूरत है आप वहां पे इसे दे सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप अपना aadhar card अपने mobile फ़ोन के माध्यम से ही download करना आपको आ गया होगा। फिर भी कोई समस्या रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं निश्चित तौर पे आपके सभी समस्याओं का समाधान करने का प्रयास करूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।